Hello friends, welcome to twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NPCIL nuclear power corporation of India limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है NPCIL में। ये फ्रेंड्स आपके ट्रेड अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर। वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे फ्रेंड्स इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, ये फ्रेंड्स आपका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जो आपका एडवर्टाइजमेंट है इसको आप ध्यान से पढ़ें। आपको यहाँ पर कहा गया है कि जो आपका यहाँ पर अप्रेंटिसशिप इंडिया का जो पोर्टल है, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, एनरोल करना होगा। एनरोल करने के बाद फ्रेंड्स आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया की वेबसाइट पर लॉगिन करना है और उसके बाद फ्रेंड्स वहाँ पर जो ऑप्शन आता है आपके यहाँ पर स्टेबलाइजमेंट रजिस्ट्रेशन का, इससे आपको उस पर अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद ही फ्रेंड्स आप इस फॉर्म को फिल करेंगे। तो ये आपका पोर्टल है जहां पर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने का जो वीडियो है वो फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में आएंगे, Jobrasta डॉट कॉम पर आपको यहाँ पर मिल जाएगा कैसे आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपको इसकी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना है और उसके बाद फ्रेंड्स एक ऑप्शन मिलता है जो कि है अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी का। आप इस ऑप्शन पर जाकर फ्रेंड्स आप सर्च कर सकते हैं, या तो आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया है इसको, या फिर आप nuclear power corporation of India limited Narora atomic power station को आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सर्च करने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपके सामने तीन अपॉर्चुनिटी आ जाती है। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है तो आप नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन लिख सकते हैं और इसके बाद देखिए आपको इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इलेक्ट्रीशियन और फीटर का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको बस फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है अप्लाई करने के लिए। तो ये आपको यहाँ पर पहले अप्लाई करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे इस पोर्टल पर, जहाँ पर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आप यहाँ से इस डाटा को क्लोज करेंगे। यहाँ पर देखिए पोस्ट अप्लाइड आपको सेलेक्ट करना है ट्रेड अप्रेंटिसशिप, इसके बाद डिसिप्लिन सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो अप्रेंटिसशिप एनरोलमेंट नंबर है, जो कि आपने फ्रेंड्स इस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया होगा, तो आपको यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाता है, वो आप यहाँ पर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आपने कभी भी जो अप्रेंटिसशिप की है नहीं की है, आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। और अगर आपने पहले अप्रेंटिसशिप की हुई है तो आप वैसे ही एलिजिबल नहीं होते। इसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, कोई भी कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लें। सब कैटेगरी इनमें से कौन सी है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको टाइटल सेलेक्ट करना है आपके नेम का और उसके बाद आपका जो नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स जो नाम है वो first name, middle name and last name आपको देना होगा। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपकी जो डीओबी है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर आप दे सकते हैं। नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। अगर आप यहाँ पर सर्विंग एम्प्लॉय हैं NPCIL में तो आप येस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्रिएट करना है यूज़र नेम। अब यूज़र नेम जैसा फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्रिएट करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं और यहाँ से जब आप इसे चेक करेंगे और ये अवेलेबल होगा तो आपको यूज़र नेम अवेलेबल का मैसेज मिल जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देना है पासवर्ड। अब पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो 8 से 20 कैरेक्टर का, जैसे फ्रेंड्स एक आपका अल्फ़ाबेट होना चाहिए, कैपिटल अल्फ़ाबेट, और इसके अलावा स्मॉल अल्फ़ाबेट्स आपके यहाँ पर होने चाहिए, नंबर्स यहाँ पर आपके फ्रेंड्स होने ज़रूरी हैं और साथ में फ्रेंड्स स्पेशल कैरेक्टर आपका यहाँ पर होना ज़रूरी है। तो ये चार चीज़ें जो है वो आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। सैंपल के तौर पर बात करें तो देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, जैसे आपने स्मॉल लेटर्स यूज़ कर दिए, कैपिटल लेटर यूज़ कर लिया, नंबर्स यूज़ कर लिए और आपने यहाँ पर कोई स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर लिया। इस तरह से आप पासवर्ड बनाएंगे। पासवर्ड बनाने के बाद फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी, मोबाइल नंबर आपको देना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और एक एक्टिवेशन लिंक आपकी मेल आईडी पर सेंड किया जाएगा। तो जो एक्टिवेशन लिंक आता है उसको आपको एक्टिव करना पड़ेगा और एक्टिव करने के बाद ही आप यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड के साथ। अगर आप अपनी मेल आईडी पर उस आए हुए लिंक से इसे एक्टिवेट नहीं करते हैं तो आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। अकाउंट फ्रेंड्स एक्टिवेट करने के बाद और लॉगिन करने के बाद आपका जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले है क्वालिफिकेशन सेक्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले एसएससी आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आईटीआई सेलेक्ट करना है। आईटीआई का डिसिप्लिन आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको देना होगा फ्रेंड्स आपके इंस्टीट्यूशन का नाम या फिर आपके स्कूल का नाम, जहाँ से आपने टेंथ की है वो आप यहाँ पर जानकारी दे सकते हैं और जहाँ से आपने जो आपने आईटीआई की है उसकी जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। आपकी बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद मोड ऑफ स्टडी क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपका एडमिशन डेट और यहाँ पर आपका पासिंग डेट आपको देना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर देना है आपका ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने इसको कब पास किया है आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपके पास नहीं है डेट एडमिशन की तो उससे पहले की डेट, जो भी आपका ड्यूरेशन होता है कोर्स का, उससे पहले की डेट आप फ्रेंड्स यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। ये फ्रेंड्स मेंशन करने के बाद यहाँ पर आपको देना होगा सेम, आपको यहाँ पर आपका पासिंग ईयर और आपका एडमिशन ईयर जो कि फ्रेंड्स आप आईटीआई का देंगे और ये भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर फ्रेंड्स ये जानकारी आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्पेसिफाई करनी होगी जो फाइनल रिजल्ट डेट है वो, तो आप यहाँ पर आपकी जो रिजल्ट डेट है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है और ये आपकी मार्कशीट पर अवेलेबल होती है। मेनली आपको प्रॉब्लम आती है आपके एडमिशन डेट के लिए, तो फ्रेंड्स वो आप यहाँ पर अपने ड्यूरेशन की जो ईयर है उससे पहले की डेट मेंशन कर सकते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड आपको देना है तो आपकी हाइट कितनी है उसकी जानकारी आप यहाँ देंगे।
आपका वेट कितना है वो आपको यहाँ पर देना होगा। ये फ्रेंड्स यहाँ पर देने के बाद यहाँ पर है कोई अदर क्वालिफिकेशन आपकी है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप इसे सेव एंड प्रोसीड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस है, तो आप यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन के बाद कोई एक्सपीरियंस है आप उसकी जानकारी देना चाहें दे सकते हैं, बाकी इसे ब्लैंक छोड़िए। और यहाँ पर भी आप एन ए कर सकते हैं या नो कर सकते हैं और उसके बाद सेव एंड प्रोसीड यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये ऑप्शन है ये आपकी पर्सनल डिटेल्स का है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर देना होगा आपका फादर नेम, इसके बाद आपको देना होगा मदर नेम, आपका मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको देना है, रिलीजन आपको देना है, मदर टंग आपकी क्या है, तो आपको यहाँ पर लैंग्वेज की जो लिस्ट है वो आपको मिल जाती है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। स्टेट या यूटी ऑफ डोमिसाइल क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज मतलब रोजगार कार्यालय में रजिस्टर हैं तो अपनी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप सिंपली नो भी कर सकते हैं। आपका एड्रेस क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपका प्रेजेंट एड्रेस, तो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। आपका डिस्ट्रिक्ट आपको मेंशन करना है, आपका स्टेट आपको मेंशन करना है और आपका पिन कोड आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो ये फ्रेंड्स आपका एड्रेस सेक्शन है, आपके अकॉर्डिंग जो भी पूरा एड्रेस आपका है वो आप दे सकते हैं। दोनों एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर देंगे, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। आपके विलेज का नाम क्या है या फिर आपके सिटी का नाम क्या है और आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है, आप उसकी जानकारी देंगे। इसके बाद आप इसे भी सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं। इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप रीड आउट कर सकते हैं कि फोटो एंड साइन आपको कैसे अपलोड करने हैं। सैंपल भी आपको दिए गए हैं किस तरह की सैंपल फोटो यहाँ पर आपकी एक्सेप्टेबल है जो कि आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड यहाँ पर कर पाएंगे। तो friends photo and sign upload होने के बाद आपको सेव एंड प्रोसीड का ऑप्शन मिलेगा, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने ओपन हो जाएगा प्रीव्यू सेक्शन। प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें। अगर आपको लगता है किसी भी ऑप्शन में कोई गलती है आप उसे सही कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे सबमिट कर देंगे और सबमिट करने के बाद आपका ये फॉर्म फ्रेंड्स फाइनल सबमिट हो जाएगा और अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है, प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म, ये आप निकाल कर अपने पास रख लें। साथ में फ्रेंड्स जब प्रिंट आउट आप ले लेंगे तो उसे फ्रेंड्स दिए गए इस एड्रेस पर आपको इसे सेंड करना होगा सात सात दो हज़ार बाईस तक। तो फ्रेंड्स इस एड्रेस पर आप इसे सेंड जरूर करें और फोटो और सिग्नेचर भी आपको फॉर्म पे करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको पूरी जो आपकी प्रोसेस है वो बता दी है NPCIL का अप्रेंटिसशिप फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.